वेल्कम बैक टू दे काफोस एंड जैसा कि आपने मेरा टाइटल एंड हमने लेखे लिया होगा आज हम बात करने वाले 2024 किया करेंज फेसलिफ्ट के बारे में जो इंडिया में जल्द लॉंच होने वाली है इस गाड़ी के बारे में हम फुल डीटेल में बात करेंगे सो मेरी वीडियो इत्यान से देखना बिना स्किप करें हुए ताकि आप कोई भी डीटेल स्किप ना कर पाएं पर उससे पहले मैं आपसे के बाटन बात करना चाता हूँ अगर आप मेरे इस चैनल पे एकदम नहीं हुआ है उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मेरे इस चैनल पे ऐसे ही कार लेटेट इंफोमिशन पड़ी रहती है और विल एल्प यू तो बाई राइट कार एकदम निव डिजाइन देखने को मिल जाएगा विद निव टाइप ओफ फुल एल्डी हेडलम्स, मॉडिफेट बंपर, फ्रंट कैमरा जैसे फीचर्स के साथ साही लुक में आपको इस गाड़ी में निव स्टाइल के 18 इंचिस के डिमेट के अलाइविल्स प्रोवाइट किये जाएंगे बागी आपको ओर व्यम के नीच अगर हम बात करें अंटेयर की अंटेयर में बेसिकली अब आपको किया करेंस पे सेलटोस की तरह अंटेयर प्रोवाइट किया जाएगा जिसमें आपको एकी सिंगल स्क्रीन देखने को मिल जाएगी इसमें आपको फूल इचितल इंस्रुमेंट कलिस्टर 10-Inch infotainment सिस्टम with 360 degree camera भागे आपको इस गाड़ी में front to ventilated seats, driver electric seat, electronic parking brake और आपको इसके passenger side में भी screen देखने को मिल जाएगी उसके साथ आपको captain seats को option प्रोवाइट किया जाएगा, overall sitting capacity and space आपको पूरानी जैसी ही देखने को मिलेगी याने कि अब आपको anterior में काफी बढ़िया and premium anterior प्रोवाइट किया जाएगा with new features safety wise आज की rate में आपको 10 से 20 लाग की गाड़ी में भी ADAS के features देखने को मिल जाते हैं जब Kia करेंस का facelift आएगा इसमें आपको 6 airbag standard देखने को मिलेंगे विद ABS EBD Hill Assist Tire Passion Monitoring System जैसे features के साथ आपको level 2 के ADAS के features प्रोवाइट कर दिये जाएगे same features जो आपको Kia Seltos 2023 में भी प्रोवाइट किये जाते हैं याने कि अब आपको Kia करेंस में ADAS भी देखने को मिल जाएगा इंजन options में आपको एक तो 1.5 डेटर का normal patrol engine प्रोवाइट किया जाएगा उसके साथ 1.5 डेटर का turbo patrol engine और एक 1.5 डेटर का diesel engine याने कि in terms of engine options यहाँ पे आपको कोई भी difference नहीं देखने को मिलेगा अगर हम बात करें launch rate की यह गाड़ी 2024 के mid तक इंडिया में launch हो जाएगी आज जो इसका price है वो basically पहले जितना ही होने वाला मतलब कि 19-20 का फरक होगा जाथ से जाथा वो 40,000 या फिर 80,000 तक महंगा होने वाला है वाकि इतना difference नहीं होगा अगर आपको मेरी ये वीडियो informative लगी हो आप वीडियो का like and चैनल को subscribe कर सकते हैं इस वीडियो को इतना रखते हैं टेक के जहीं बाबाद and have a nice day